अब आप बोलेंगे इसमें क्या फरक है? बहुत बड़ा फरक है एक तो नमक बनता है समुद्र के पानी से जिसको आदमी बनाता है जो आजकल आपके घर में आता है ये बजार से जो आप नमक लाते ना आयोडीन योगती ये सब समुद्र के पानी का नमक है और एक नमक है जो बहवान बनाता है इश्वर बनाता है वो बही नमक है जिसको लाहरी नमक कहते हैं सेगा नमक कहते हैं कुछ लोग उसको उपुवास का नमक भी कहते हैं फरारी नमक कहते हैं वो उपुवास में इस्तेमाल करने वाला नमक है दोनों नमग को लेबरेटरी में जब टेस्ट किया हम लोगों ने बहुत काम किया इस नमग पे हम लोगों ने रिसर्च करके टेस्टिंग करकर के तो फदा चला कि जो समुद्र का नमक है, समुद्र पानी का नमक है, इसमें शरीर के काम आने वाले तीन या चार ही माइक्रो न्यूट्रेंट्स हैं, तीन से चार, कभी-कभी तीन रहते हैं, कभी चार रहते हैं, और ये जो समुद्र के नमक को छोड़कर हम सेधा नमक खाना पाकिस्तान वाला लाहर वाला या उपवास वाला उसमें 94 तक माइक्रो न्यूट्रेंट्रेंट्स तो आप सीवे कहींगे हमको तो वही चाहिए वही नमक सबसे अच्छा और मैंने इस पे थोड़ा काम किया तो पता ये चला कि जब हम समुद्री पानी का नमक खाते हैं तो शरीर के सारे कॉम्प्लिकेशन्स वरते क्योंकि वो शरीर को अनकूल नहीं पड़ता क्योंकि समुद्र का पानी ही अनकूल नहीं है किसी को समुधर के पानी को शुद्र करने की ताकत तो भगवान और ईश्वर और वाहे गुरू के इपास है और किसी तो पास है आदमी तो नहीं कर सकता यह समुधर का पानी जब धूब पड़ती है वैपराइज होता है बागल में बदलता है बागल फिर बरसता है पानी आता वो जो साइकल है वो ईश्वर की प्रकरती की साइकल है हमारी ने वहीं कर सकता हम नहीं कर पाते हैं लिबॉरेट्री में कितना भी हम शुद्द करें हम नहीं आ पाता है और दूसरी जानकारी कि सारे नमक समुद्र वाले ब्लेट प्रेशर बढ़ने वाले है समुद्र के पानी का जितना नमक खाएंगे ब्लेट प्रेशर उतना ही बढ़ेगा आपको और आजकल ब्लेट प्रेशर एक कॉमन डिसीज हो गई है जो किलर है किसी को भी मार डाले हर सबसे बड़ा कारण है नमक जो हमारे घर में हैं। मैं आपको और एक एतिहासिक जानकर ही देना चाहता हूं। सुनके आपको खराब जरूर लगेगा लेकिन वो सच है। यह है कि यह समुद्र के पानी का नमक हम भारतवासियों ने मातर सतर साल पहले से खाना शुरू किया है। सतर साल पहले कोई भारतवासी समुद्र के पानी का नमक नहीं खाता था। हम सब सेना नमक खाते हैं आयोडीन की नाम है अब समस्य इसमें एक आती है वो ये कि हमको आयोडीन की डिफिशेंसी हे नहीं क्योंकि हम आदा क lizardी दाल रूज़ख खाते हैं फिर हम एक्स्ट्रा आयोडीन वाला नमक खाएंगे तो आयोडीन जरूरस से ज़्यादा शरीर में हुआ तो समस्या आती है और वो समस्या क्या आती है? सबसे बड़ी समस्या आती है नपुन सकता की सर्प्लस आयोडीन जितना भी शरीर में आएगा आपको लगातार नपुनसक बनाता जाएगा इंपोटेंसी आप में आएगा और हमारे देश में ये केसि गवादे लगे हैं मैं तो डॉक्टर की तरह से भी काम करता हूँ पिछले बारे साल से और ट्रीट्मेंट देता हूँ, निशुलक देता हूँ, फुकर्ट में चिकत्रा करता हूँ इसलिए बहुत पेशेंट होते हैं मेरे पास ऐसे हजारों पेशेंट हैं जिनकी शादियां हो गई हैं, दस साल हो गई, बारे साल हो गई कहीं कोई complication नहीं है बच्चा नहीं हो रहा है मैं दोनों की report में कलवाता हूँ पती की पतनी की कहीं कोई मुझे complication समझे नहीं आता last मैं फिर मैं diagnosis करते हूए iodine का check करवाता हूँ तो उनके blood में जरूरत से ज़ादा iodine मिलती है जरूरत से ज़ादा iodine blood में अगर है तो ये क्या करेगी आपके sperm count कम कर देगी अगर आपको रुश हो तो और अगर इस तरी है तो आपका ovulation का काम खतम कर दे और फिर आप मा या पिता नहीं बन वाएंगे ऐसे हजारों केस आरे फिर मैं क्या करता हूँ जब मुझे कोई complication नहीं लगता iodine surplus दिखता मैं उनको कहते था हूँ नमक बदल दो आप ये सेदा नमक खाना शुरू बरो काला नमक खाना प्रो एक साल के बाद वो आते हैं कहते हैं बच्चा तो हो गया गाप मुझे कहते हैं मैं पीड़ा जो करता है किसी को भी अगर ऐसा लगता है कि उनकी energy लेवल कम हो रही है इस एक्स पावर कम हो रही है आप simple इतना करो नमक چेंज करणका नमक चेंज करते हैं आप देखना आपका चेंज ज़साएंगे मिरेकुलस तो नमक का हमारे देश में आज की जमाने में टीवी का हेमरिंग करकर के विग्यापन करकर के हमारा ऐसा दिमाग खराब किया है कि हर व्यक्ति को लगने लगा आयो भी नमक नहीं खाएंगे तो मेरा बेटा ऐसा पैदा होगा जैसा उसका टीवी में दिखाते हैं या आयो भी नमक नहीं खाएंगे तो मेरा गला ऐसा हो जाएगा जैसा टीवी में दिखाते हैं दिमाग खराब हो जाएगा मैंने कभी नहीं खाया मुझे ना दिमाग खराब है ना कोई देना रूग है, ना कोई तकलीफ है ऐसे बहुत सारे लोग है तो आप ये विग्यापन बाली में मजजाईए ये तो सरकार के। विग्यापन है और सरकार के विग्यापन कुछ्छ वेस्टिड इंट्रस्ट के साथ है स्वार्ध क्या है इसमें नमग बनता है समुद्र का 15 पैसे किलो आप जानते हैं क्योंकि उसको बनाने में खर्चा कुछ नहीं है समुद्र का पानी है मुफत का है सूरज की रोशनी है वो भी मुफत का है मशीन कोई लगती नहीं 15 पैसे किलो का नमग बनता है अब उसको बेचना है दस रुपए किलो तो कैसे बिकेगा तो कुछ तो कुछ उसमें शिगूफा लगाना पड़ेगा तो वो बताना शुरू करते हैं आयोटाइस्ड है आयोटी नियुक्त है एक्स्ट्रा फ्री फ्लो है ये सब आपको बोल बोल के उल्डू बनाते है नमक को एक्स्ट्रा फ्री फ्लो है एक्स्ट्रा फ्री फ्लो मनें वो दाना दाना गिरता है मैं आपको जो किस्सा समझाना चाहता हूँ ये दाना दाना नमक गिरना ही नीच चाहिए नमक कभी भी एक्स्ट्रा फ्री फ्लो होना नहीं चाहिए नहीं तो वो नमक नहीं रहेगा एक्स्ट्रा फ्री फ्लो करने के लिए पता है क्या किया जाता है नमक की जो नमी है उसको निकाला जाता है और नमक की क्वालिटी है कि वो नमी को एब्सॉर्फ करता है खुला हुआ नमक यहां रखतो हो, सूखा हुआ दस मिर्ट के बाद आप देखेंगे वो गिला गिला हो जाएगा बातावरण में जितनी भी हुमिनिटी है उसको वो खीचता है यह की क्वालिटी है नमक की अब वो नमी को निकालने के कीमिकल डालते है उसका नाम है ऐलुमिनियम सिलिकेट और ये कीमिकल और भी खतरना एक तो डाल दिया है कोटेशियम आयोडेट जो इन औरगैनिक है उसको एक्स्ट्राफ्री फ्लो बढ़ायने के जिसे ये दोनों समस्याएं हमारे शरीर को बहुत कॉम्लिकेशन दे रही है अब मैं आपको एक और जानकारी देना चाहता हूँ जो आपको होनी ही चाहिए यूरोप और अमेरिका में एक्स्ट्रा फ्री फ्लो नमक की जरूरत है उनको जरूरत है क्योंकि उनके हाँ सब्जी बनाना किसी को नहीं आता वो बनी बनाई सब्जी लाते है जो पैकेट में आती है डबा बंद आती है और बनी बनाई सब्जी में नमक मिलाके पैकेट में बना सकते हैं जो खराब हो जाती है तो वो बिना नमक की सबजी बनाके पैकेट में बंद करके हेमारे हिंदुस्तान में बिल्कुल उल्टा है हमारे हिंदुस्तान में ऐसा कोई घर नहीं है जिसको सबजी बनाना आता हूँ अमेरिका में ऐसा कोई फैमिली नहीं है जिसको सबजी बनाना आता हो वो प्रोफेसर हो सकते हैं, डॉक्टर हो सकते हैं, मैनेजर हो सकते हैं, इंजिनियर हो सकते हैं लेकिन सबजी बनाना किसी को नहीं आता रोटी बनाना नहीं आता, पराठा बनाना नहीं आता, पूरी बनाना नहीं आता, कुछ भी नहीं आता उनको, तो इस टेक्नोलोजी में हम ही मास्टर हैं और कोई नहीं, हाँ, कुछ आते ही नहीं है, वो तो बजार से पाव रोटी खरीद लाते हैं, डबल रोटी खरीद लात हम सो आइटम बनाते हैं गेहूं के आठे से उनको एक ही आइटम बनाना आता है, वह पाउ रोटी, डबल रोटी, वह भी सडा का है, फर्मेंटेशन करा का, छेचे दिन सडाना पड़ता है, आठे को मैदा बना के तम बनती है, तो उनकी प्राब्लम है सबजी बनानी सकते है, दाल बनानी सकते, आती है नहीं, टिक्नोलोजी उनको किसी ने बताई नहीं, उन्होंने कभी ली भी नहीं दुन्हों से, दुन्हों किसी देश से, तो उनको उपर से नमक डाल के खाना पड़ता है, सलाल में डालेंगे, सब्जी में डालेंगे, तो उनको एक्स्ट्रा फीफो की जरूरती थी क्योंकि हमारे दाल बनाते हुए नमक डाला जाता है सब्जी पकाते हुए नमक डाला जाता है हम सब्जी बनने के बाद नमक डाल के नहीं खाते करें हम सब्जी बनाते हुए नमक डालते हुए उसमें बॉइलिंग आता है उबाल आता फिर जाके हम वो सब्ज खाते हैं तो लेकिन सरकार हमको भी जबर जस्ती वह नमक खिला रही है अक्स्टाफी फ्लो के नाम पर तो हमारे शरीव में अल्यूमिनियम स्लिकेट पढ़ता जा रहा है और उसके कारण लंस infection की बीमारिया है दमा है, अस्थमा है, ब्रॉंकिल अस्थमा है चुबर क्लोसिस है, क्योंकि aluminium sleakate बहुत खताख खराब के अभीकल है aluminium का ही नाम आम जानते है वो बहुत खराब है, heavy metal है वो सब deposit होता है, flush out नहीं हो सकता बोड़ी से इसलिए मेरी आप आपको हाद जोड़कर वित्ती है कि जो जिन्दभी भर आप सुष्थ रहना चाहते हैं, तो नमप तो आज से ही बदन दीजा